नमस्कार किसान भाइयों, एग्रोटेक चैनल में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, आज हम बात करने जा रहे हैं पीले मोजक के बारे में। दोस्तों, इस टाइम पर किसान भाइयों की जो soyabean है लगभग 30 से 35 दिन की हो गई है या फिर कहीं कहीं पर 40 से 45 दिन की भी हो गई है। तो ऐसे में किसान भाइयों के साथ एक समस्या बन जाती है कि पीला मोजक। पीला मोजक एक ऐसी बीमारी है दोस्तों जिसे हम समय पर अगर कंट्रोल ना करें तो ये पूरी फसल को तबाह कर देती है। तो इसी के बारे में आज हम चर्चा करेंगे कि पीला मोजक किस कारण से फैलता है, इसे कैसे रोक सकते हैं आदि बातों पर आज हम चर्चा करेंगे। किसान भाइयों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि आपका प्यार हमारे साथ बना रहे। सबसे पहले किसान भाइयों, जो पीला मोजक होता है यह मुख्यतः सफ़ेद मक्खी के कारण फैलता है। सफ़ेद मक्खी यानी कि दोस्तों वाइट फ्लाई। वाइट फ्लाई एक ऐसी मक्खी होती है दोस्तों कि जो soyabean के पौधे की पत्तियों के नीचे बैठकर यह अंडे देती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा मात्रा में अंडे देती है। फिर अंडे देने के बाद इसमें एक प्यूपा का निर्माण होता है, जिससे कि पौधे की जो एनर्जी होती है, जिसे ग्रोथ बढ़ाने वाली एनर्जी होती है, उसको चूसती रहती है, जिससे कि पौधे की ग्रोथ होती है वो रुक जाती है और पौधे का जो आकार होता है, जो कलर होता है, वो अलग तरीके से बदलने लगता है। उसके बाद काफ़ी समय के बाद दोस्तों ये पीला होकर सूख जाता है। तो किसान भाइयों, सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको सबसे पहले सफ़ेद मक्खी को कंट्रोल करना है। सफ़ेद मक्खी को कंट्रोल करने के लिए कई सारी मार्केट में दवाइयाँ होती है, जैसे कि बायोपेंथ्रिन जो टेक्निकल होता है वो भी मक्खियों को काफ़ी अच्छे से कंट्रोल करता है। एक बायर कंपनी का सोलोमन भी आता है जो कि काफ़ी अच्छी दवाई है सफ़ेद मक्खी को कंट्रोल करने के लिए। और भी कई तरीके के जैसे फिप्रोनिल वगैरह बहुत सारे टेक्निकल मार्केट में उपलब्ध होते हैं, जिससे कि सफ़ेद मक्खी को कंट्रोल किया जा सकता है। उसके बाद किसान भाइयों के साथ कई बार गलती हो जाती है कि वह ऐसी किस्मों का चयन कर लेता है जो कि रोग रोधी नहीं होती है। कई ऐसी किस्में होती है जिसमें कि बीमारी आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहते हैं। ऐसी ऐसी वैरायटियों का भी चयन कर लेता है जिसके कारण हमेशा बीमारियों का प्रकोप बना रहे। तो आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि जब भी आप आगामी समय में कोई सी भी फसल की वैरायटी ले रहे हैं तो उसमें एक बात सुनिश्चित करें कि वह रोग रोधी किस्म है या नहीं। किसान भाइयों, ये दो कारण हैं। उसके बाद एक अगला कारण होता है फंगस। फंगस के कारण भी दोस्तों जो हमारी फसल की रौनकता वो होती है वो ढलने लगती है। धीरे धीरे फंगस के कारण हमारा पौधा जो होता है वो सूखने लगता है। तो दोस्तों आपको अगला जो डोज दे रहे हैं आप जब भी soyabean में, तो उसमें एक बार फंगिसाइड दवा का छिड़काव ज़रूर करना चाहिए, जिससे कि आपकी फसल में फंगस ना लगे। तो किसान भाइयों, ये कुछ छोटे-छोटे कारण थे जो कि हम सफ़ेद मक्खी के प्रकोप को कम कर सकते हैं। साथ ही ये पीला मोजेक की वाली बीमारी से हम बच फसल को बचा सकते हैं। किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ कि मेरा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।